mp board के class 10th के सभी विद्यार्थी ध्यान दें, जो अर्धवार्षिक का पेपर होने वाला है उसका आज हम इस video में फुल सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो बिना देरी के हम video को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला प्रश्न बनेगा हमारा, सही विकल्प चुनकर लिखिए। कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच मान संभव क्या होगा? तो इसका पीएच मान संभव होगा आपका 10। मनुष्य में वृक्क एवं तंत्र का भाग है, वह है उत्सर्जन। कौन सा है? उत्सर्जन। अब द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो वह है मरकरी, जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। लेंस, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक है, तो लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होगा डायोप्टर। अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है। ने अभिलेंस, अभिनेत्र लेंस की जो फोकस दूरी है उसमें परिवर्तन किया जाता है किसके द्वारा? पश्चिमाभि द्वारा, पश्चिमाभि के द्वारा। जीवाश्म ईंधन है, जीवाश्म ईंधन है कोयला। क्या बनेगा? कोयला। निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? तो घास, बकरी तथा मानव। मानव नेत्र के जिस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वह है दृष्टि पटल, यानी कि रेटिना। तो आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब आएगा आपका प्रश्न क्रमांक 2। प्रश्न क्रमांक 2 में भी आपसे 8 रिक्त स्थान पूछे जाएँगे। तो न्यूलैंड ने डेडेडेस का सिद्धांत दिया अष्टक नियम का। जो न्यूलैंड था उसने अष्टक नियम का सिद्धांत दिया। क्षैतिज पंक्तियों को डेडेडेस कहा जाता है। तो आवर्त अप-, अपशिष्ट पदार्थों का शरीर में बाहर निकलना डेडेडेस कहलाता है। उत्सर्जन। विद्युत विभव का एसआई मात्रक वोल्ट है।
आधुनिक आवर्त सारणी में समूह 18 है। तो सामान्य दृष्टि के वयस्क के लिए सुस्पष्ट सुस्पष्ट दर्शन को अल्पतम दूरी डेडेडेस है 25 सेंटीमीटर। मछली के हृदय में केवल डेडेडेस कोष्ठ होते हैं तो कितने कोष्ठ होंगे? दो कोष्ठ होते हैं। किस, किसमें ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है? तो खाद्य श्रृंखला में, खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। तो ये हमारे आठ रिक्त स्थान हो गए। अब इसके बाद आएगी आपकी सही जोड़ी। प्रश्न क्रमांक तीन, तीन में सही जोड़ी आएगी। तो साधारण नमक का सूत्र है N A N A C L. ये पहली जोड़ी बनेगी आपकी N A C L, iodine अधातु तत्व। तो इसकी बनेगी आपकी चमकीला। चुंबकीय प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव लोहा। पलकों का झपकना प्रतिवर्ती क्रिया, प्रतिवर्ती क्रिया आंखों का झपकना प्रतिवर्ती क्रिया कहलाती है। अनुवांशिक पदार्थ डीएनए, अनुवांशिक पदार्थ डीएनए। गंगा सफाई योजना, इसकी आपकी उन्नीस उन्नीस सौ पिचासी। विभवांतर का मापन ये वोल्ट मीटर यानी विभवांतर वोल्ट मीटर में नापा जाता है। समजात अंग हमारे हाथ एवं कुत्ते के अग्रपात, हमारे हाथ एवं कुत्ते के अग्रपात। तो ये हमारी जोड़ी हो गई आठ। इसके क्रमांक के चौथे में एक वाक्य में उत्तर देने हैं। तो दर्पण सूत्र लिखिए। दर्पण सूत्र है आपका वन बटा एफ इक्वल वन बटा वी प्लस वन बटा यू. दो जीवाश्म ईंधनों ईंधनों के नाम लिखिए, यानी कि दो जीवाश्म ईंधन के नाम बताने हैं। तो कोयला एवं पेट्रोलियम, तो ये दो जीवाश्म ईंधन के नाम हो गए। मनुष्य में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो घेंघा।
चुम्बक के कितने ध्रुव होते हैं? दो ध्रुव होते हैं। अनुवांशिक, अनुवांशिकी के जनक का नाम लिखिए। मेंडल। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक है कूलाम। वायु की उपस्थिति में होने वाले श्वसन का नाम लिखिए। वायु की उपस्थिति में होने वाला श्वसन है वायवीय श्वसन। शुद्ध जल का एसआई, शुद्ध जल का पीएच मान लिखिए। सात। जो शुद्ध जल रहेगा उसका पीएच मान बनेगा सात। प्रश्न क्रमांक पाँच से आपके दो नंबर के क्वेश्चन शुरू हो गए हैं। तो अवतल दर्पण के फोकस, मुख्य फोकस की परिभाषा दीजिए। लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं? तेल एवं वसा युक्त पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? तो ये आपके दो नंबर के क्वेश्चन शुरू हो गए यहाँ से। तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जो आपकी अर्धवार्षिक की परीक्षा होने वाली है उसमें आपके ये क्वेश्चन जरूर हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं। तो आप देरी ना करते हुए इन क्वेश्चनों को जरूर कंप्लीट करिए। ये आपके दो नंबर के ही क्वेश्चन चल रहे हैं अभी, तो आप इनका स्क्रीनशॉट लेते चलिए। अब आपके स्टार्ट होंगे तीन नंबर वाले क्वेश्चन। प्रश्न क्रमांक पंद्रह से आपके तीन नंबर वाले क्वेश्चन स्टार्ट होंगे, तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेते चलिए इनका और इन्हें अच्छे से कंप्लीट करिएगा। तो देखिए सत्रह के बाद आएगा आपका अट्ठारहवा। देखिए अट्ठारहवें क्वेश्चन के बाद उन्नीसवें क्वेश्चन से आपके चार नंबर वाले प्रश्न शुरू हो गए हैं। ये धमनी, देखिए धमनी एवं शिरा में अंतर बताइए। यह भी बहुत ही मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है आपका। आप इन क्वेश्चनों को जरूर करिएगा। यहाँ है आपका बाईसवां क्वेश्चन। तो ये आपके चार नंबर के क्वेश्चन समाप्त हो गए। तो ये हमने जो अर्धवार्षिक में पेपर आने वाला है उसका हमने जो ऑब्जेक्ट है उनके फुल सॉल्यूशन देखे इस वीडियो में और आपको क्वेश्चन भी बताए जो आईएमपी क्वेश्चन है। तो आप इन क्वेश्चनों को कंप्लीट करिएगा।